आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें प्रश्न दिया हुआ है कि इथेनॉल से इथेनोइक अम्ल में परिवर्तन को ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्यों कहते हैं। उत्तर जो कि अधिकतम 50 शब्दों में दीजिए। तो अगर हम बात करें इथेनॉल जो है उससे इथेनोइक अम्ल में परिवर्तन जो कि वहाँ पर जो है इसको ऑक्सीकरण अभिक्रिया इस वजह से कहते हैं क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन का योग होता है और हाइड्रोजन यहाँ पर क्षय होता है, हाइड्रोजन जो कि हटता है और ऑक्सीजन जुड़ता है, इस वजह से इसे ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहा जाता है। और ऑक्सीजन की वृद्धि तथा हाइड्रोजन की कमी वाली रासायनिक अभिक्रियाओं को हमें पता है क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। तो अगर हम यहाँ पर बात करें कि जो एथेनॉल जो है यहाँ पर इस अभिक्रिया में जो कि अगर हम समझें तो देखिए हमने यहाँ पर अभिक्रिया ली सी, हमने जो कि ethanol C S three C S three C H two O H ये हमने लिया, ये जो कि C S three C H two O H ethanol और इसको K two C R two O seven या जो कि H two S O four इसकी उपस्थिति में जब ये अभिकृत होंगे तो यहाँ पर जो कि क्या होगा, यहाँ से जो कि हाइड्रोजन जो है हाइड्रोजन का हाइड्रोजन का रिमूवल होगा और यहाँ पर ऑक्सीजन जो कि लग जाएगा। तो देखिए ये हमें प्राप्त होगा C S three C S three C double bond O O H, ये जो कि हमें प्राप्त हो जाएगा। यहाँ पर देखिए क्या हुआ, ये ऑक्सीजन जो कि यहाँ पर जुड़ा, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये जो कि अभिक्रिया जो होती है इसमें, इसमें एथेनॉल और एथेनॉल से इथेनॉइक अम्ल के परिवर्तन में ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का योग, योग तथा, तथा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का क्षय, क्षय जो है होता है, क्षय होता है। और साथ ही यहाँ पर इसे इसी वजह से क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। और हमें पता है कि ऑक्सीजन की वृद्धि और हाइड्रोजन की कमी वाली रासायनिक अभिक्रियाएं ऑक्सीकरण अभिक्रियाएं कहलाती हैं। तो अगर हम बात करें कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की वृद्धि, ऑक्सीजन की वृद्धि तथा हाइड्रोजन हाइड्रोजन की कमी, ये जो इसकी जो कि रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, रासायनिक अभिक्रियाएं अभिक्रियाएं ये जो कि क्या कहलाती हैं, ये जो है कहलाती हैं ऑक्सीकरण ऑक्सीकरण जो है अभिक्रियाएं, ऑक्सीकरण ऑक्सीकरण अभिक्रियाएं अभिक्रियाएं जो है कहलाती हैं। और यही जो कि यहाँ से इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।